Hello everyone, welcome to learneasy maths classes. आज इस video में मैं आपको rounding numbers exercise number 11A के क्वेश्चंस कराऊंगा। So without wasting a time let's begin. First question है round off to nearest 10। यहाँ पर हमें नियरेस्ट 10 में राउंड ऑफ करना है। तो नियरेस्ट 10 वर्ड जब आप देखें तो आपको एक बात याद रखनी है, नियरेस्ट 10, 10 हम जब लिखते हैं तो 10 में कितनी ज़ीरोज़ आती हैं? एक ज़ीरोज़ आती है ना, सिंगल ज़ीरो। तो यहाँ पर आपको जितनी भी वैल्यूज़ लिखी हैं उनमें सब में लास्ट में एक ही ज़ीरो बनानी है। नियरेस्ट 10 का मतलब आपको उसमें लास्ट में सिंगल ज़ीरो लेकर आना है। जैसे फर्स्ट पार्ट है 42, 42, तो 42 जो है आप काउंटिंग लिखेंगे तो 40 से 50 तक की अगर आप काउंटिंग लिखें तो उसके बिटवीन बीच में आता है 42। अगर आप काउंटिंग लिख के देखेंगे 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 एंड लास्ट में 50। तो जब आप 40 से लेकर 50 तक के काउंटिंग लिखेंगे तो उसके बीच में आपका 42 आएगा। तो नियरेस्ट 10 का मतलब है आपको ज़ीरो वाले नंबर देखने हैं। तो इसलिए मैंने ज़ीरो वाले कौन-कौन से नंबर देखे जिनके बीच में 42 आता है। एक तो 40 वैल्यू है और एक 50 वैल्यू है, दोनों में ज़ीरो आ रहे हैं और इन्हीं के बीच में मिल जाता है आपको क्या, 42। तो नियरेस्ट वर्ड है ना, देखो इसमें नियरेस्ट वर्ड है, तो नियरेस्ट का मतलब आपको क्या ध्यान रखना है, 42 ये है, ये 42 40 के तो बहुत नज़दीक है लेकिन 50 से बहुत दूर है। तो नियरेस्ट वैल्यू 42 की राउंड ऑफ करेंगे अगर हम 10 में तो आपका आंसर क्या बनेगा, 40 बनेगा। तो यहाँ पर आपको सिंपल वे मैं आपको सिखा रहा हूँ कि किस तरह से आप पता लगा सकते हैं कि आपका 40 आना है या 50 आना है। उसके लिए आपको क्या ध्यान रखना है, सबसे आसान तरीका, लास्ट वाली डिजिट जो है अगर आपकी 5 और मोर देन 5 हो, 5 या फिर मोर देन 5, तो आपको प्रीवियस वैल्यू में 1 ऐड कर देना होता है। अब यहाँ तो 2 है, 2 तो 5 से छोटा होता है, तो इसलिए हमने यहाँ प्रीवियस वैल्यू में कुछ भी ऐड नहीं किया, 4 को 4 ही लिखा और जो 2 था उसको 0 बना दिया। तो <clears throat> नियरेस्ट 10 में आपको क्या करना है, लास्ट में एक 0 बनानी है और जिस वैल्यू को 0 बनाया जा रहा है उसको आप देखेंगे कि 5 या 5 से छोटी है या बड़ी है। अगर 5 होगी या 5 से बड़ी होगी तो आपको प्रीवियस वैल्यू में 1 ऐड कर देना होता है, ठीक है। और देखें अभी पार्ट नंबर बी देखें तो आपको और क्लियर हो जाएगा किस तरह करना है। <clears throat> फिफ्टी नाइन है, नियरेस्ट टेन बोला है, तो नियरेस्ट टेन मैंने आपको बताया टेन का मतलब क्या होता है, टेन में सिंगल ज़ीरो आती है वो भी लास्ट में। तो हम भी यहाँ क्या करेंगे, फिफ्टी नाइन में जो लास्ट वाली डिजिट है इसको ज़ीरो बनाएंगे, ठीक है। तो लास्ट डिजिट को ज़ीरो बनाना है, तो हम लास्ट वाली डिजिट को ज़ीरो बना देते हैं। अब जिसको हमने ज़ीरो बनाया है वो अगर फाइव होगा या फाइव से ज़्यादा होगा तो प्रीवियस वैल्यू में वन ऐड करना होता है। तो ये तो फाइव से बड़ा है ना नाइन, तो फाइव से जब ये बड़ा है नाइन तो इसलिए हम प्रीवियस वैल्यू जो लिखी है फाइव उसमें एक इंक्रीज़ कर देंगे तो क्या बन जाएगा, सिक्सटी बन जाएगा। पार्ट नंबर सी देखो, वन हंड्रेड थर्टी फाइव, हम इसको राउंड ऑफ कर रहे हैं नियरेस्ट टेन में। तो नियरेस्ट टेन का मतलब मैंने आपको क्या बताया, नियरेस्ट टेन का मतलब है आपको एक ज़ीरो बनानी है, टेन मीन्स लास्ट में एक ज़ीरो आनी चाहिए। तो हम लास्ट में यहाँ जो फाइव है, वन थर्टी फाइव की लास्ट डिजिट क्या है फाइव, इसको हम ज़ीरो बनाएंगे। तो जब हम लास्ट वाली डिजिट को ज़ीरो बनाएंगे तो उस पर ध्यान देना है कि वो फाइव या फाइव से बड़ी तो नहीं। तो यहाँ तो फाइव है, अगर फाइव भी हो या फाइव से बड़ी भी हो तो प्रीवियस नंबर में वन ऐड कर देना होता है। तो ये जब फाइव है तो पिछली वैल्यू में आप वन ऐड कर देंगे। पिछला नंबर क्या लिखा है थर्टीन, आप वन इंक्रीज़ कर दो, थर्टीन में एक बढ़ा दोगे तो क्या बन जाएगा फोर्टीन। तो फाइनल आंसर जो पार्ट सी का हो गया वो हो गया वन हंड्रेड फोर्टी। तो इस तरह से पार्ट नंबर थ्री करेंगे। अगला देखें पार्ट नंबर डी 963, इसको भी नियरेस्ट टेन करना है। तो नियरेस्ट टेन में टेन वर्ड जो होता है टेन, उसमें एक ही ज़ीरो आती है वो भी लास्ट में, तो हम भी यहाँ लास्ट वाली डिजिट को ज़ीरो बनाएंगे। तो हम थ्री हटा के थ्री को ज़ीरो करेंगे। फिर हम देखेंगे जिसको हमने ज़ीरो बनाया है वो फाइव से बड़ा है या फाइव है या फाइव से छोटा। अगर फाइव होता है तो भी प्लस वन किया जाता है पिछली वैल्यू में, अगर फाइव से बड़ा होता है तो भी प्लस वन किया जाता है पिछली वैल्यू में। लेकिन यहाँ तो थ्री है जो कि एक फाइव से छोटा नंबर है, तो जो पिछली वैल्यू सिक्स लिखी है उसमें हम कुछ भी ऐड नहीं करेंगे, सिक्स को सिक्स ही लिखेंगे और नाइन को भी नाइन लिखेंगे। तो नाइन्टी सिक्स का नाइन्टी सिक्स ही रहेगा। अगर फाइव होता या फाइव से ज़्यादा होता तो नाइन्टी सिक्स की जगह नाइन्टी सेवन हो जाता, वन प्लस कर देते हैं हम, ठीक है। तो ये हो गया डी पार्ट। अब देखिए पार्ट नंबर ई 1285, इसको भी नियरेस्ट टेन करना है, तो टेन में एक ज़ीरो होती है तो हम लास्ट वाली डिजिट जो है इसको ज़ीरो बनाएंगे। ये जो फाइव लिखा है लास्ट में इसको हम ज़ीरो बनाएंगे। अब जिसको हम ज़ीरो बना रहे हैं लास्ट में उसको चेक करना है क्या वो फाइव या फाइव से बड़ी है, अगर होगी तो प्लस वन कर देंगे। तो ये तो फाइव से बड़ी तो नहीं है बट फाइव तो है ना, जब ये फाइव है तो पिछली वैल्यू में वन ऐड करना पड़ेगा आपको। तो पिछली वैल्यू एट थी तो नाइन बन जाएगी, यानी वन टू नाइन हो जाएगा। तो आंसर हो गया वन थाउजेंड टू हंड्रेड नाइन्टी। तो इस तरह से आप ये पार्ट नंबर ई करेंगे। अब देखें एफ पार्ट Four five nine zero, nearest ten बोला है तो नियरेस्ट टेन में एक ही ज़ीरो होती है लास्ट में, और यहाँ तो ऑलरेडी ही ज़ीरो बनी हुई है, यानी हमें यहाँ कुछ चेंज करने की ज़रूरत ही नहीं, ऑलरेडी यहाँ पर ज़ीरो बनी हुई है तो हम सेम आंसर लिख देंगे four five nine zero. G part देखिए twelve thousand six hundred forty seven, तो नियरेस्ट टेन करना है और नियरेस्ट टेन, टेन का मतलब एक ज़ीरो लानी है, वो भी लास्ट में। तो ये जो लास्ट की डिजिट है सेवन, इसको हम ज़ीरो बनाएंगे। अब ये जो सेवन है जिसको मैंने ज़ीरो बनाया, ये तो फाइव से बड़ा है, जब ये फाइव से बड़ा है तो प्रीवियस वैल्यू जो थी फोर, उसको एक बढ़ा देंगे, वन प्लस कर देंगे, तो वन टू सिक्स फोर था, फोर में एक बढ़ाने पे फाइव बन जाएगा, तो वन टू सिक्स फाइव हो जाएगा, तो ये हो जाएगा twelve thousand six hundred fifty. तो ये हो गया आपका final answer part number G का। अब देखिए एच पार्ट, एच पार्ट है thirty nine thousand nine hundred forty four, इसमें लास्ट वाली डिजिट फोर है, इसी को हमें नियरेस्ट टेन में ज़ीरो बनाना है, तो नियरेस्ट टेन का मतलब लास्ट में एक ज़ीरो लानी है, तो फोर जो है इसको बदल के आपको ज़ीरो लाना है। तो फोर जिसको मैं ज़ीरो बना रहा हूँ वो तो फाइव से छोटा है, और जब वैल्यू फाइव से छोटी होती है तो हमें पिछले नंबर में कुछ भी ऐड नहीं करना होता, तो पिछला नंबर जो फोर था वो फोर ही रहेगा, तो आंसर आएगा थ्री नाइन नाइन फोर ही आएगा। अगर फाइव या फाइव से ज़्यादा होता तो फोर को बदल के फाइव बना देते। तो ये हो गया आपका final answer part number H का। तो इस तरह से सारे पार्ट करने हैं आपने क्वेश्चन नंबर वन के। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू पे। सेकंड क्वेश्चन है round off to nearest hundred. इस बार हमें राउंड ऑफ जो करना है, क्वेश्चन में कहा है राउंड ऑफ करो, लेकिन इस बार राउंड ऑफ आपको नियरेस्ट टेन में नहीं करना, नियरेस्ट हंड्रेड में करना है। तो हंड्रेड में आप देख रहे हैं कि हंड्रेड में कितनी ज़ीरोज़ होती हैं, टू ज़ीरो, यानी यहाँ पर जितने भी पार्ट्स दिए गए हैं उनमें सब में आपको लास्ट में टू टू ज़ीरोज़ दिखानी है। ठीक है, जैसे पार्ट नंबर ए है, देखो टू हंड्रेड सिक्सटी, यहाँ पर आप में यहाँ पर लास्ट में टू ज़ीरोज़ बनानी है, तो उल्टा चलेंगे एंड से, पहले ये ज़ीरो बनेगी फिर लास्ट में ये, उल्टा चलना है बैक से, ठीक है ना। हंड्रेड में कितनी ज़ीरो आती है, दो, तो हमें यहाँ पर भी कितनी ज़ीरो बनानी पड़ेंगी, दो। तो हम पहले ये वाली ज़ीरो बनाएंगे, ये तो ऑलरेडी ज़ीरो है, हमें बनाने की ज़रूरत नहीं। उसके बाद हम ये सिक्स को ज़ीरो बनाएंगे, क्योंकि हंड्रेड में कितनी ज़ीरो आती है, दो, इसलिए इसमें भी हमें लास्ट में टू ज़ीरोज़ बनानी पड़ेंगी। तो बाद में ज़ीरो किसको बनाई, उल्टा चल रहे हैं हम, पहले किसको ज़ीरो बनाई, इस वैल्यू को, बाद में किसको ज़ीरो बनाया, इस वैल्यू को। तो जो बाद में बनाई जाती है ज़ीरो, उसको देखना होता है क्या वो फाइव या फाइव से बड़ा तो नहीं है। जैसे हमने क्वेश्चन नंबर वन में किया था, हमने क्या देखा था राउंड ऑफ करने के लिए, राउंड ऑफ करने के लिए ये देखा था क्या वैल्यू फाइव या फाइव से ज़्यादा तो नहीं। अगर फाइव होती है या फाइव से ज़्यादा होती है तो हम वन ऐड कर देते हैं। वही सेम कंसेप्ट यहाँ भी करना है। तो यहाँ पर आपको पहले तो ये लास्ट की डिजिट ज़ीरो बनानी थी, उसके बाद उससे पिछली वाली ज़ीरो बनानी थी। हंड्रेड में दो ज़ीरो आती है ना, तो यहाँ पे भी दो ज़ीरो बननी थी। बाद में ज़ीरो किसको बनाया हमने, सिक्स को। उल्टा चल रहे हैं ना, इधर की साइड चल रहे हैं, तो पहले ये ज़ीरो बनी और बाद में सिक्स ज़ीरो बना। तो जो चीज़ बाद में ज़ीरो बनी है उसको देखना है कि वो फाइव या फाइव से बड़ी है। तो ये जो सिक्स है इसको देखेंगे हम, ये सिक्स हमें कैसा नज़र आ रहा है, सिक्स तो फाइव से बड़ा है, और जब ये नंबर फाइव से बड़ा है तो पिछली वैल्यू जो टू थी उसमें वन ऐड कर देंगे तो आंसर क्या हो जाएगा, टू की जगह थ्री, तो फाइनल आंसर आ जाएगा थ्री हंड्रेड। पार्ट नंबर बी देखो, सेवन हंड्रेड फिफ्टी टू, इसको भी नियरेस्ट हंड्रेड में करना है। हंड्रेड में कितनी ज़ीरो हैं, दो, तो यहाँ पे भी दो ज़ीरो बनाएंगे। तो पहले हम किसे ज़ीरो बनाएंगे, उल्टा चलते हैं, मैंने बताया था उल्टा चला जाता है। सबसे पहले हम टू को ज़ीरो बनाएंगे, उसके बाद किसको ज़ीरो बनाएंगे, फाइव को ज़ीरो बनाएंगे। तो जो बाद में वैल्यू ज़ीरो बनी है वो कौन थी, फाइव। फाइव एक ऐसा नंबर है जिसको हमने बाद में ज़ीरो बनाया। सबसे पहले तो टू को ज़ीरो बनाया, उसके बाद फाइव को ज़ीरो बनाया, तो बाद में जो ज़ीरो बना है वो है फाइव। और फाइव या फाइव से बड़ी वैल्यू अगर आती है तो पिछले नंबर में राउंड ऑफ करने के लिए बढ़ा दिया जाता है। तो यहाँ फाइव से बड़ा तो नहीं है बट फाइव तो है ना, तो पिछली वैल्यू जो सेवन थी उसमें वन ऐड कर देंगे तो सेवन प्लस वन क्या हो जाएगा, एट। तो फाइनल आंसर हो जाएगा आपका एट हंड्रेड। अब देखिए part number C, C part है one thousand eight hundred ninety two, इसको राउंड ऑफ करना है। तो हंड्रेड में बोला है राउंड ऑफ टू हंड्रेड, तो दो ज़ीरो चाहिए। तो हम सबसे पहले लास्ट वाली डिजिट को ज़ीरो बनाएंगे, उसके बाद उससे पहले की जो वैल्यू है उसको ज़ीरो बनाएंगे। तो बाद में ज़ीरो किसको बनाया, सबसे पहले तो हमने टू को ज़ीरो बनाया था, उसके बाद हमने नाइन को ज़ीरो बनाया। तो बाद में कौन ज़ीरो बना है, नाइन ज़ीरो बाद में बना था, नाइन को हटाकर ज़ीरो हमने बाद में लिखा, पहले टू को हटा के ज़ीरो लिखा था। तो ये जो वैल्यू जिसको बाद में ज़ीरो लिखा गया है उसको देखना है कि क्या वो वैल्यू फाइव या फाइव से बड़ी है। हाँ, ये नाइन जो है वो फाइव तो नहीं है बट फाइव से बड़ा है। तो ऐसे केस में जब फाइव से बड़ा आ जाएगा तो पिछली वैल्यू जो है वो बढ़ जाएगी। तो ये एटीन है, तो एटीन की जगह क्या हो जाएगा, नाइनटीन। तो फाइनल आंसर हो जाएगा वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड। अब आ जाए पार्ट नंबर डी पे, twenty five thousand eight hundred seventy eight.
इसको भी नियरेस्ट हंड्रेड करना है तो लास्ट में सबसे पहले ये ज़ीरो बनेगी, फिर उससे पहली वाली डिजिट को ज़ीरो बनाएंगे तो दो ज़ीरो बन गई। नियरेस्ट हंड्रेड में कितनी ज़ीरो चाहिए, हंड्रेड में दो ज़ीरो चाहिए तो दो बन गई। तो हमने सबसे पहले किसको ज़ीरो बनाया, एट को। बाद में किसको ज़ीरो बनाया, सेवन को। उल्टा चलते हैं, उल्टा, तो पहले एट को ज़ीरो बनाया, बाद में सेवन को। तो जो वैल्यू बाद में ज़ीरो बनी है वो है सेवन, और वो तो फाइव से बड़ी है, तो फाइव से बड़ी है तो पिछले नंबर में वन ऐड हो जाएगा, तो टू फिफ्टी एट की जगह हो जाएगा टू फिफ्टी नाइन, तो ये हो जाएगा twenty five thousand nine hundred. तो इस तरह से ये डी पार्ट करेंगे। अब आ जाते हैं ई पार्ट पे, one lakh forty three thousand nine hundred sixty three, इसको भी राउंड ऑफ करना है नियरेस्ट हंड्रेड में, तो दो ज़ीरो बनानी है। सबसे पहले लास्ट की डिजिट को ज़ीरो बनाएंगे, फिर उससे पहले वाली डिजिट को ज़ीरो बनाएंगे। तो दो ज़ीरो आनी थी हंड्रेड में, हमने दोनों बना ली। अब बाद में ज़ीरो किसको बनाया, बाद में हमने ज़ीरो बनाया सिक्स को। उल्टा चल रहे थे ना, पहले थ्री को ज़ीरो बनाया था, फिर उसके बाद आया था सिक्स, उल्टा चलने पे। तो बाद में सिक्स आया है उल्टा चलने की वजह से, तो इसलिए बाद वाली डिजिट जो है वो सिक्स है। सिक्स को ज़ीरो बनाया और सिक्स तो फाइव से बड़ा होता है। जब ये फाइव से बड़ा है तो पिछली डिजिट में एक प्लस कर देंगे। तो पिछली डिजिट क्या दिख रही है आपको, नाइन। आप एक साथ रीड कर लो, ये एक साथ रीड करने में क्या दिखाई देगा, थर्टी नाइन दिखाई देगा। एक प्लस करना है क्योंकि यहाँ सिक्स था ना, फाइव से बड़ा, तो एक जोड़ दो, थर्टी नाइन दिख रहा है ये। थर्टी नाइन में एक जोड़ने पे क्या बन जाता है, फोर्टी। तो आंसर हो जाएगा वन फोर, थर्टी नाइन की जगह क्या लिख देंगे, फोर्टी। तो ये हो गया आपका final answer part number E का। अब देखिए part number F, forty two lakh twelve thousand eighty three, ये भी नियरेस्ट हंड्रेड में राउंड ऑफ करना है। तो नियरेस्ट हंड्रेड का मतलब है आपको दो ज़ीरो चाहिए, वो भी लास्ट से। तो उल्टा चलेंगे इस तरह से, एंड से चलना है। तो सबसे पहले थ्री की जगह ज़ीरो बनेगा, उसके बाद एट की जगह ज़ीरो बनेगा। तो बाद में किसको ज़ीरो बनाया हमने, बाद में बनाया है एट को ज़ीरो। तो हमें भी चेक किसको करना है, एट को ही चेक करना है। अब ये जो एट है ये तो फाइव से बड़ा है, जब ये फाइव से बड़ा है तो पिछली डिजिट में एक प्लस करना होगा आपको। तो पिछली डिजिट क्या दिख रही है, ज़ीरो दिख रही है, तो ज़ीरो में एक बढ़ा दो। अगर ऐसे ना समझ आए तो दोनों पढ़ लो एक साथ, ट्वेंटी है, एक बढ़ा दो, ट्वेंटी की जगह क्या हो जाएगा, एक बढ़ाने में ट्वेंटी वन। तो फोर टू वन तो ऐसे ही रहेगा, फोर टू वन, ट्वेंटी की जगह हो जाएगा ट्वेंटी वन। तो फाइनल आंसर हो जाएगा forty two lakh twelve thousand and one hundred. तो ये हो गया आपका final answer part number F का। तो इस तरह से सारे पार्ट करने हैं आपने क्वेश्चन नंबर टू के। अब देखें next question, Question number three, round off to nearest thousand. इसमें जो हमें राउंड ऑफ करना है वो नियरेस्ट थाउजेंड में करना है। हाँ, इस बार राउंड ऑफ नियरेस्ट थाउजेंड में हमने दो राउंड ऑफ पढ़ लिए हैं। एक तो round off to nearest ten पढ़ा है, round off to nearest hundred पढ़ लिया। अब इस बार जो आप पढ़ रही वो है नियरेस्ट थाउजेंड में राउंड ऑफ। तो थाउजेंड में आप जानते हैं थाउजेंड किस तरह लिखते हैं, मैंने यहाँ लिख के दिखाया आपको थाउजेंड। थाउजेंड में थ्री ज़ीरोज़ आती है, तो यहाँ पर जितने भी पार्ट हैं उनमें हमें सब में लास्ट में थ्री ज़ीरोज़ बनानी पड़ेंगी। तो पार्ट नंबर ए देखो, इसमें भी वही सेम कंसेप्ट फॉलो करेंगे जो हमने क्वेश्चन नंबर वन और टू में फॉलो किया था। कुछ भी डिफरेंस नहीं है, बस डिफरेंस जो है वो ज़ीरोज़ का है। पिछले वाले में हमने दो ज़ीरो बनाई थी क्योंकि वो हंड्रेड था, इस बार थाउजेंड है तो हम तीन ज़ीरो बनाएंगे। फाइव एट फोर फाइव ये क्वेश्चन है, आपको इसे राउंड ऑफ करना है नियरेस्ट थाउजेंड में। थाउजेंड में कितनी ज़ीरो है? तीन। तो आप ना उल्टा चलोगे लास्ट से, जैसे पिछले क्वेश्चन में मैंने आपको सिखाया था। और कितनी डिजिट्स को ज़ीरो बनाना है? तीन डिजिट्स को ज़ीरो। तो सबसे पहले हम उल्टा चलने पे किसको ज़ीरो बनाएंगे? फाइव को। फिर उसके बाद किसको ज़ीरो बनाएंगे? फोर को। फिर बाद में लास्ट में किसको ज़ीरो बनाएंगे? एट को। उल्टा चलने पे आखिरी में कौन ज़ीरो बनेगा? एट। तो हमें चेक किसको करना है? एट को ही चेक करना है। उल्टा चलते हैं तो आखिरी में ज़ीरो कौन बन रहा है? उल्टा चलने पे, पीछे से चलने पे आखिरी में ज़ीरो कौन बनेगा? एट बनेगा। तो जो एट है वो तो फाइव से बड़ा है, जैसे मैंने आपको प्रीवियस क्वेश्चन में बताया था, पाँच होगा या पाँच से ज़्यादा होगा, फाइव या फाइव से मोर हो तो आपको वन ऐड कर देना होता है पिछली वैल्यू में। तो ये जो एट है ये तो फाइव से बड़ा है, तो हम पिछली वैल्यू जो देख रहे हैं पाँच, उसमें एक बढ़ा देंगे तो वो बन जाएगा सिक्स। तो फाइनल आंसर हो जाएगा थर्ड के का सिक्स थाउजेंड। अब देखें थर्ड का बी, सिक्स फोर नाइन एट, इसको भी राउंड ऑफ नियरेस्ट थाउजेंड में करना है। तो थाउजेंड का मतलब तीन ज़ीरो, तो आप लास्ट में तीन ज़ीरो बनाएंगे। सबसे पहले उल्टा चलेंगे तो सबसे पहले कौन ज़ीरो बनेगा? एट। उसके बाद कौन ज़ीरो बनेगा? नाइन। उसके बाद कौन ज़ीरो बनेगा? फोर। हो गई तीन ज़ीरो। लास्ट में ज़ीरो किसको बनाया था हमने? फोर को। उल्टा चलने पे फोर को बिल्कुल लास्ट में जाके ज़ीरो बनाया। सबसे पहले तो एट को ज़ीरो बनाया था, लास्ट में जाकर फोर को ज़ीरो बनाया। तो जिसमें जिसको हमने लास्ट में ज़ीरो बनाया है वो फोर है, और वो तो फाइव से छोटी वैल्यू है। तो फाइव से जब छोटा होता है तो कुछ भी ऐड नहीं करते पिछली वैल्यू में। पिछली वैल्यू सिक्स थी तो सिक्स ही रहेगी। तो फाइनल आंसर सिक्स थाउजेंड आएगा। पार्ट नंबर सी देखें, eighteen thousand five hundred fifty two. Round off करना है नियरेस्ट थाउजेंड में, तो उल्टा चलेंगे और तीन ज़ीरो लाएंगे। सबसे पहले टू की जगह ज़ीरो, फिर फाइव की जगह ज़ीरो, फिर फाइव की जगह ज़ीरो, हो गई तीन ज़ीरो। लास्ट में किसको ज़ीरो बनाया? लास्ट में ज़ीरो बनाया है ये वाला फाइव जो था।
ये फाइव, ये बिल्कुल बाद में ज़ीरो बना था। सबसे पहले तो टू को ज़ीरो बनाया था, फिर इस फाइव को ज़ीरो बनाया था, फिर लास्ट में ये वाला फाइव ज़ीरो। तो जो चीज़ लास्ट में ज़ीरो बनी है वो फाइव है, और मैंने बोला था फाइव हो या फाइव से ज़्यादा हो तो पिछली डिजिट जो होगी उसमें एक बढ़ा देना है। तो एटीन है ये, एटीन में एक बढ़ा देंगे तो क्या बन जाएगा नाइनटीन। तो फाइनल आंसर हो जाएगा आपका नाइनटीन थाउजेंड। अब आ जाए नेक्स्ट पार्ट पे, seventy seven thousand four hundred ninety seven. इसको भी नियरेस्ट थाउजेंड बनाना है तो उल्टा चलेंगे और लास्ट से एक एक ज़ीरो बनाते जाएंगे तीन डिजिट को। पहले ये ज़ीरो बनेगी, फिर ये ज़ीरो बनेगी, फिर ये ज़ीरो बनेगी। तो लास्ट में मैंने जो ज़ीरो बनाया वो फोर को बनाया, और फोर जो है वो तो फाइव से छोटा है। तो जब फोर फाइव से छोटा है तो पिछली डिजिट जो है वो कुछ भी बढ़ेगी नहीं, वो सेवेंटी सेवन ही रहेगी। तो डी का आंसर क्या हो गया, सेवेंटी सेवन थाउजेंड। तो इस तरह से पार्ट नंबर डी करना है। अब देखिए part number E, nine lakh ten thousand seven hundred thirty four. आपको यहाँ क्या करना है, राउंड ऑफ करना है नियरेस्ट हंड्रेड में। तो हंड्रेड में, सॉरी हंड्रेड नहीं थाउजेंड में, तो कितनी ज़ीरो बनानी है लास्ट से, तीन ज़ीरो। तो सबसे पहले तो फोर को ज़ीरो बनाओगे, फिर थ्री को ज़ीरो बनाओगे, फिर सेवन को ज़ीरो बनाओगे। हो गई तीन ज़ीरो। राउंड ऑफ करा था थाउजेंड में तो तीन ज़ीरो बननी चाहिए थी, तीन ज़ीरो बना दी। अब अगला वर्क क्या करें, जिसको लास्ट में ज़ीरो लिखा है आपने, उल्टा चलने पे लास्ट में जिसको ज़ीरो लिखा है वो कौन है, वो तो सेवन है, जो कि फाइव से बड़ा है। जब ये वैल्यू फाइव से बड़ी है तो पिछले डिजिट में एक बढ़ा देंगे, तो ज़ीरो था, ज़ीरो में एक बढ़ाएंगे तो ज़ीरो प्लस वन क्या होता है, वन। तो नाइन हंड्रेड टेन की जगह नाइन हंड्रेड इलेवन हो जाएगा, जहाँ पे ज़ीरो था वहाँ पे वन आ जाएगा। तो इस तरह से ई पार्ट करेंगे। अब देखें एफ पार्ट, काफ़ी बड़ी वैल्यू दी है, one tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore, five crore eighty two lakh thirty nine thousand seven hundred seventy seven. आपको इसे नियरेस्ट थाउजेंड में करना है, तो थाउजेंड में उल्टा चलते हैं और तीन ज़ीरो आती हैं थाउजेंड में, तो तीन डिजिट्स को ज़ीरो बनाएं। पहले तो ये ज़ीरो बनेगा, फिर ये सेवन ज़ीरो बनेगा, फिर ये वाला सेवन ज़ीरो बनेगा। तो थाउजेंड में तीन ज़ीरो आनी है, वो तीनों ज़ीरो यहाँ बन गई। लास्ट में जो ज़ीरो बनाया वो किसको बनाया है, वो ये वाला सेवन जो है, उल्टा चलने पे लास्ट में ये वाला सेवन ज़ीरो बना, और ये सेवन जो है वो तो फाइव से बड़ा है। जब ये फाइव से बड़ा है तो पिछला नंबर जो है वो एक बढ़ जाएगा। तो पिछला नंबर यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, नाइन, या दो डिजिट पढ़ लो, दो डिजिट पढ़ोगे तो नाइन नहीं थर्टी नाइन पढ़ा जाएगा। एक बढ़ा दो, जब एक प्लस कर दोगे थर्टी नाइन में तो क्या बन जाएगा, फोर्टी। तो यहाँ लिख देते हैं फोर्टी, और पीछे की डिजिट्स ऐसे ही लिख दो फाइव एट टू, जो बच गया वो तो एज इट इज़ लिखना है। तो फाइनल आंसर हो गया five crore eighty two lakh forty thousand. तो ये हो गया आपका final answer question number third के एफ का।
तो इस तरह से ये आपको सारे पार्ट करने हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फोर, ये भी राउंड ऑफ का ही क्वेश्चन है, पार्ट नंबर ए। इन्होंने बोला है round off to nearest ten thousand. इस बार आपको एक तो नंबर दिया है five fifty six thousand seven hundred forty eight और दूसरा दिया है two lakh thirty two thousand four hundred ninety seven. ये दो नंबर दिए हैं और इनको राउंड ऑफ करना है नियरेस्ट टेन थाउजेंड में। तो आप जानते हो टेन थाउजेंड में कितनी ज़ीरोज़ आती हैं। अगर आप टेन थाउजेंड लिख के देखोगे तो ये है टेन थाउजेंड, इस तरह से लिखा जाता है टेन थाउजेंड। तो कितनी ज़ीरोज़ आ रही हैं, one two three four, last में चार ज़ीरो आ रही हैं। तो आपको यहाँ पे भी क्या करना है, चार ज़ीरो बनानी है लास्ट में। तो सबसे पहले उल्टा चलते हैं, मैंने आपको बताया था प्रीवियस क्वेश्चन में उल्टा चलो तो सबसे पहले तो ये ज़ीरो बन जाएगा, फिर ये ज़ीरो बनेगी, फिर ये ज़ीरो। कितनी ज़ीरो बनानी है टेन थाउजेंड में, चार ज़ीरो, तो तीन तो बन गई, फोर्थ ये वाली है, ठीक है ना। तो हमने यहाँ चार डिजिट्स को उल्टा चलकर ज़ीरो बनाया। तो उल्टा चलने पे आखिरी में किसको ज़ीरो बनाया है, उल्टा चलते चलते आखिरी में ज़ीरो सिक्स बना है, और सिक्स तो फाइव से बड़ा होता है। जब ये फाइव से बड़ा है तो पिछली डिजिट है वो बढ़ जाएगी, फाइव की जगह एक बढ़ा देंगे तो सिक्स हो जाएगा। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर फोर्थ के ए पार्ट का। अब देखें बी पार्ट, इसका ए का एक और पार्ट है वो भी कर लेते हैं। ये तो ए का पहला था, अब ये ए का दूसरा करते हैं। यहाँ पर भी आपको नियरेस्ट टेन थाउजेंड में ही करना है, और टेन थाउजेंड में कितनी ज़ीरो आती है, चार। तो हम उल्टा चलेंगे और चार डिजिट्स को ज़ीरो बनाएंगे। सबसे पहले ये ज़ीरो बनेगा सेवन, फिर दूसरा ये नाइन ज़ीरो बनेगा, फिर तीसरा ये फोर ज़ीरो बनेगा और चौथा ये टू ज़ीरो बनेगा। तो हमने चार ज़ीरो बना दी क्योंकि टेन थाउजेंड में चार ज़ीरो आती हैं। लास्ट वाली कौन सी डिजिट ज़ीरो बनी, टू। ये टू आखिरी में ज़ीरो बना था उल्टा चलने पे, और टू तो फाइव से छोटा है। जब ये टू फाइव से छोटा है तो पिछली डिजिट जो है ट्वेंटी थ्री, उसमें कुछ नहीं बढ़ाएंगे, वो ट्वेंटी थ्री ही रहेगा। तो आंसर हो गया टू लाख थर्टी थाउजेंड। तो इस तरह से ये फोर्थ का ए पार्ट करना है। अब देखिए बी पार्ट, एक नंबर है sixty one lakh ninety two thousand five hundred eighty two और दूसरा नंबर है one crore fifty five lakh sixty six thousand two hundred thirty four. दोनों को नियरेस्ट लाख में लिखना है आपको, इस बार नियरेस्ट लाख में लिखना है। तो लाख में कितनी ज़ीरो आती हैं, अगर आपको ना समझ आए कि वन लाख में कितनी ज़ीरो होती हैं तो आप लिख के देख लें।
वंस, लास्ट से लिखो, लास्ट से, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand और ये हो गया लैख, लैख में वन आ गया। अगर आप इसे काउंट करोगे इंडियन सिस्टम में तो लास्ट से ही तो काउंट करते हैं ना, लास्ट से ये हो गया ones place, tens, hundred, thousand, ten thousand और लैख वाली प्लेस पे क्या आ गया वन। तो यहाँ पर लैख में कितनी ज़ीरो आ रही है अगर आप काउंट करो, one two three four five. तो नियरेस्ट लैख जब करना है तो आपको कितनी ज़ीरो बनानी है, फाइव ज़ीरोज़ बनानी है, क्योंकि लैख में फाइव ज़ीरोज़ होती है, इसलिए हम यहाँ पर भी फाइव ज़ीरो बनाएंगे। तो उल्टा चलेंगे और लास्ट से एक एक डिजिट ज़ीरो बनाते जाएंगे। पहली डिजिट ये ज़ीरो, फिर दूसरी ज़ीरो, फिर तीसरी ज़ीरो, फिर चौथी प्लेस पे ज़ीरो, पांचवी प्लेस पे ज़ीरो, हो गई पाँच ज़ीरो। पाँच ज़ीरो बनती है किसमें, वन लाख में। तो इसलिए हमने नियरेस्ट लाख करने के लिए पाँच डिजिट्स को ज़ीरो बनाया। आखिरी में ज़ीरो किसको बनाया, अंडरलाइन हुआ हुआ है, आखिरी में हमने ज़ीरो नाइन को बनाया और नाइन तो फाइव से बड़ा है। जब ये फाइव से बड़ा है तो पिछला नंबर जो है सिक्सटी वन वो बढ़ के क्या हो जाएगा, सिक्सटी टू। तो ये हो जाएगा सिक्स करोड़ ट्वेंटी लाख, ये हो गया sixty two lakh, sorry this is sixty two lakh, ये हो गया सिक्सटी टू लाख हो गया। तो ये हो गया आपका पार्ट नंबर बी का फर्स्ट। अब आ जाते हैं नेक्स्ट पे, इसका एक पार्ट और है, इसको भी नियरेस्ट लैख में करना है। तो अभी मैंने आपको लैख लिख के दिखाया है, लैख में कितनी ज़ीरो आती हैं, फाइव ज़ीरोज़ आती हैं। तो यहाँ पर भी लास्ट से उल्टा चलना है और पाँच ज़ीरो बनानी है। तो सबसे पहले फोर ज़ीरो बन जाएगा, सबसे पहले फोर को बनाया, फिर उसके बाद थ्री को ज़ीरो बनाएंगे, फिर टू को ज़ीरो बनाएंगे, फिर सिक्स को ज़ीरो बनाएंगे, फिर एक सिक्स और को ज़ीरो बना देंगे। तो हो गई पाँच ज़ीरो। लैख में पाँच ज़ीरो आती है ना, तो हमने भी पाँच बना दी, one two three four five, हो गई पाँच ज़ीरो। अब आखिरी में ज़ीरो तुमने किसको बनाया है, वो अंडरलाइन हुआ हुआ ही है क्वेश्चन में, ये सिक्स है जिसको हमने बिल्कुल लास्ट में ज़ीरो बनाया, और ये जो है फाइव से बड़ा है। जब कोई वैल्यू फाइव से बड़ी होती है तो पिछले वाले में वन ऐड कर देते हैं, तो वन हंड्रेड फिफ्टी फाइव हो जाएगा वन फिफ्टी सिक्स। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर फोर्थ के बी पार्ट का। अब आ जाते हैं सी पर, फर्स्ट पार्ट सी का, यहाँ पर आपको eight crore nine lakh forty seven thousand three ninety six दिया है और इसको आपको नियरेस्ट करोड़ में करना है, नियरेस्ट करोड़। तो करोड़ में कितनी ज़ीरो आती हैं आप लिख के देख लेंगे, जैसे मैंने यहाँ लिख के दिखाया था। ये हो गई वंस प्लेस, ज़ीरो, ज़ीरो तो लास्ट में आनी है, तो हम यहाँ वन करोड़ लिख के देखते हैं कितनी ज़ीरो आती हैं। वंस प्लेस पे zero, tens place, hundred, thousand, ten thousand, lakh, टेन लाख, टेन लाख के बाद करोड़ आता है तो करोड़ में वन आ जाएगा। तो ये हो गया one tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore. This is one crore. ये जो मैंने लिखा है ये कौन है, ये वन करोड़ है। कितनी ज़ीरो आ रही है इन्हें काउंट करें, one two three four five six seven. तो वन करोड़ में कितनी ज़ीरो है, सेवन। यानी हमें यहाँ पर कितनी ज़ीरो बनानी होंगी लास्ट में, सेवन ज़ीरो। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, सिक्स को ज़ीरो, नाइन को ज़ीरो, थ्री को ज़ीरो, सेवन को ज़ीरो, फोर को, नाइन को, ये सारे के सारे नंबर जो थे इन सबको हमने ज़ीरो बना दिया। One two three four five six seven. Crore था ना, तो करोड़ में सेवन ज़ीरो आती है तो हमने सेवन ज़ीरो बना दी। लास्ट में कौन सी डिजिट जो है वो हमने ज़ीरो बनाई, ये वाली डिजिट। उल्टा चलते गए थे, सेवन्थ प्लेस पे कौन था, ये था, तो इसको हमने लास्ट में ज़ीरो बनाया। और ये तो ऑलरेडी ही ज़ीरो था, तो ये तो पाँच से छोटा है, और जब कोई वैल्यू पाँच से छोटी होती है तो पिछले नंबर में कुछ भी ऐड नहीं करना होता, तो ये हो जाएगा एट। तो इस तरह से आप ये पार्ट नंबर सी का फर्स्ट करेंगे। एक पार्ट और है उसे भी देख लेते हैं। Thirty two crore sixty four lakh fifty eight thousand nine hundred seventy two. इसको भी हमें राउंड ऑफ करना है नियरेस्ट करोड़ में, तो सात ज़ीरो बनानी है। अभी हमने करोड़ लिख के देखा था कितनी ज़ीरो आ रही है, सात। तो one two three four five six seven, यहाँ तक सात ज़ीरो आ जाएंगी। उल्टा चलेंगे इस तरह लास्ट से, तो आखिरी में ज़ीरो किसको बनाएंगे हम, उल्टा चलते जाएंगे चलते जाएंगे, लास्ट में कौन ज़ीरो बनेगा, सिक्स, और सिक्स तो फाइव से बड़ा होता है। जब ये फाइव से बड़ा है तो पिछला नंबर जो है थर्टी टू वो एक बढ़ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, थर्टी थ्री हो जाएगा। तो ये हो गया आपका final answer question number fourth का। तो इस तरह से आप ये सारे पार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर के। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number five. Fifth question क्या है, यहाँ पर आपको thirty six lakh forty eight thousand two hundred seventy one दिया है और इसको भी राउंड ऑफ करना है। अब यहाँ पे काफ़ी सारे पार्ट हैं। पहला पार्ट है round off to nearest thousand, तो नियरेस्ट थाउजेंड में करना है, और ये मैं ऑलरेडी आपको सिखा चुका हूँ। जब भी आपको नियरेस्ट थाउजेंड करना होता है तो आपको क्या करना है, थाउजेंड में कितनी ज़ीरो आती है, अगर आप थाउजेंड लिख के देखोगे तो थ्री ज़ीरोज़ दिखाई देंगी, तो लास्ट में आपको थ्री ज़ीरोज़ बनानी है। तो नंबर क्या है, three six four eight two seven one, ये तो क्वेश्चन है। और अगर इसका आंसर आप नियरेस्ट थाउजेंड में करना चाह रहे हैं तो लास्ट से तीन डिजिट्स को ज़ीरो बनाना पड़ेगा। पहले ये ज़ीरो बनेगा, फिर दूसरी बार ये ज़ीरो बनेगा और तीसरी बार ये। तो थर्ड तीन ज़ीरो थी तो तीन ज़ीरो बना दी हमने। लास्ट में ज़ीरो किसको बनाया है, टू को, और टू तो फाइव से छोटा होता है, इसलिए पिछले नंबर में कुछ भी ऐड नहीं होगा क्योंकि ये टू फाइव से छोटा है। तो फाइनल आंसर हो जाएगा three six four eight triple zero. तो ये हो गया आपका part number A. B part देखें, वही नंबर है three six four eight two seven one. आपको इसे राउंड ऑफ करना है नियरेस्ट टेन थाउजेंड में। टेन थाउजेंड में कितनी ज़ीरो आती है? अगर आप टेन थाउजेंड लिख के देखोगे तो टेन थाउजेंड में कितनी ज़ीरो होंगी? Four zero. टेन थाउजेंड में कितनी ज़ीरो आती है? चार। तो हमने यहाँ पर चार ज़ीरो बनानी है। लास्ट से फोर डिजिट्स को ज़ीरो बनाएंगे। एक ये होगी ज़ीरो, फिर दूसरी ये, तीसरी ये, चौथी ये, तो चार ज़ीरो हमें बनानी है। आखिरी में किसको ज़ीरो बनाया हमने? आखिरी में हमने ज़ीरो बनाया है एट को। लास्ट से अगर हम ज़ीरो बनाएंगे तो सबसे लास्ट में कौन ज़ीरो बनेगा? एट ज़ीरो बनेगा। और एट तो फाइव से बड़ा है। जब कोई वैल्यू फाइव से बड़ी होती है तो पिछले नंबर में एक बढ़ाना होता है, तो थ्री सिक्सटी फोर की जगह क्या हो जाएगा? थ्री सिक्सटी फाइव हो जाएगा। जो फोर था उसमें एक बढ़ा देंगे, तो ये हो गया final answer part number B का। अब सी पार्ट देखिए, क्वेश्चन वही है thirty six lakh forty eight thousand two hundred seventy one, और इसको आपको राउंड ऑफ करना है किसमें? नियरेस्ट लैख में। तो लैख कैसे लिखते हैं? Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, और लैख प्लेस पे वन आ जाएगा। तो ये हो गया वन लैख। कितनी ज़ीरो है इसमें? One two three four five, पाँच ज़ीरो आ रही हैं, तो हमें भी पाँच ज़ीरो बनानी है। सबसे पहले ये ज़ीरो बनेगी लास्ट में, फिर ये ज़ीरो बनेगा, फिर थ्री, फिर फोर, फिर फाइव, ये हो गई पाँच ज़ीरो। सबसे आखिरी में हमने किसको ज़ीरो बनाया? इस चार को आखिरी में ज़ीरो बनाया, और चार जो है वो पाँच से छोटा नंबर है, और जब पाँच से छोटा नंबर होता है तो हम किसी भी नंबर जो पिछला नंबर होता है उसमें ऐड नहीं करते, थर्टी सिक्स का थर्टी सिक्स ही रहेगा। तो final answer part number C का क्या हो गया? थर्टी सिक्स लाख। तो इस तरह से ये पार्ट नंबर सी करेंगे। अब देखिए part number D, D part में वो नंबर आप दोबारा यूज़ करेंगे, ये तो सबके पार्ट्स में यूज़ होना है। Thirty six lakh forty eight thousand two hundred seventy one, इसको इस बार राउंड ऑफ करना है नियरेस्ट टेन लाख में। तो हम टेन लाख लिख के देखते हैं, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh पे आ जाएगा वन। तो ये हमने टेन लाख लिख लिया। इसमें कितनी ज़ीरो आ रही है? One two three four five six. तो इसमें हमें सिक्स ज़ीरोज़ बनानी है, क्योंकि ये टेन लाख में सिक्स ज़ीरो होती है। तो यहाँ भी छः ज़ीरो बनाएंगे। सबसे पहले ये ज़ीरो बनेगा, फिर सेवन को ज़ीरो बनाएंगे, थ्री फोर फाइव सिक्स। कितनी ज़ीरो बनानी है हमें यहाँ? One two three four five six. कितनी ज़ीरो बनानी थी? सिक्स बनानी थी, और सिक्स हमने बना दी। जब सिक्स ज़ीरो बनाई हमने तो लास्ट में उल्टा चलने पे कौन सी डिजिट को हमने लास्ट में ज़ीरो बनाया? इसको लास्ट में ज़ीरो बनाया। और ये जो है ये तो फाइव से बड़ा है। जब ये वैल्यू फाइव से बड़ी है तो पिछले नंबर में एक प्लस कर दिया जाएगा, तो तीन में एक बढ़ाने पे क्या बन जाएगा? चार। तो ये हो जाएगा फोर्टी लाख। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर फिफ्थ के डी पार्ट का। तो इस तरह से आप ये सारे पार्ट्स करेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्थ के। इसमें कॉमास भी लगाएंगे जैसे क्वेश्चन में लगे हुए थे, वो भी आप पुट कर दें सब में। हर पार्ट में आपको कॉमास भी लगाने हैं जैसे यहाँ क्वेश्चन में दिए गए थे, बिल्कुल सेम वे में।
तो ये यहाँ भी आ जाएगा। तो ये हो गया आपका final answer question number fifth का। अब आ जाते हैं नेक्स्ट पे, question number 6, in each of the following choose the correct option. यहाँ पर आपको ऑप्शंस दिए गए हैं और वो कह रहा है कि करेक्ट ऑप्शन इसमें कौन सा है। वो कह रहा है एक नंबर है 47859, ठीक है, ये एक नंबर है, इसको नियरेस्ट थाउजेंड में राउंड ऑफ करना है। तो आप इनके चार पार्ट्स दिए हैं, इन चार पार्ट्स में से आपको बताना है कि सही आंसर कौन सा है। तो आप बनाकर देख लो इसको। अगर आप नियरेस्ट थाउजेंड में राउंड ऑफ करोगे तो थाउजेंड है ना, थाउजेंड में कितनी ज़ीरो आती हैं, तीन, तो एक तो ये ज़ीरो बनेगा, एक ये ज़ीरो बनेगा और आखिरी में एट को ज़ीरो बनाएंगे, और एट तो फाइव से बड़ा है, तो जब फाइव से बड़ा है तो फोर्टी सेवन की जगह क्या हो जाएगा, फोर्टी एट, तो फाइनल आंसर फोर्टी एट थाउजेंड आएगा। तो करेक्ट ऑप्शन इसमें पूछा था आपका कौन सा है, we have to write the correct option. तो ए बी सी डी में से करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, करेक्ट ऑप्शन आपका सी है। तो इस तरह से आप ये सिक्स्थ का सी पार्ट आपका करेक्ट आंसर है। तो ये क्वेश्चन नंबर सिक्स इस तरह करना है आपने। अब आ जाते हैं नेक्स्ट पे, क्वेश्चन नंबर सेवन, ये भी राउंड ऑफ करना है। क्या दिया है क्वेश्चन, two lakh forty three thousand two hundred ten, और नियरेस्ट लैख में इसे राउंड ऑफ करना है। तो नियरेस्ट लैख, लैख में कितनी ज़ीरो होती है, पाँच ज़ीरो, तो आपको यहाँ ना पाँच ज़ीरो बनानी पड़ेंगी लास्ट में, एक, दूसरी ये ज़ीरो, तीसरी ये ज़ीरो, कॉमा भी लगाएं, चौथा नंबर ये ज़ीरो, पांचवा नंबर ये ज़ीरो, तो पाँच ज़ीरो बनानी है क्योंकि नियरेस्ट लैख बोला है, तो लैख में फाइव ज़ीरो आती हैं। आखिरी में ज़ीरो हमने किसको बनाया, फोर को, और फोर तो फाइव से छोटा नंबर है, तो जब ये फाइव से छोटा नंबर है तो पिछली वैल्यू में कुछ भी ऐड नहीं होगा। जब फाइव से छोटा होता है तो कुछ भी ऐड नहीं करते। तो फाइनल आंसर ए ऑप्शन हो गया। तो वो पूछा था करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, करेक्ट ऑप्शन आपका है, यहाँ लिख देंगे करेक्ट ऑप्शन इज ए। अब देखिए लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, इसमें भी आपको काफ़ी बड़ी वैल्यू दी गई है, इसको काउंट करते हैं, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, crore, nine crore ninety five lakh seventy four thousand six hundred and twenty three, ये है आपका नंबर। और इसको नियरेस्ट टेन लाख में करना है। टेन लाख कैसे लिखते हैं, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh जब आएगा तो उस पर वन, तो कितनी ज़ीरो आ गई इसमें, one two three four five six, तो टेन लाख में सिक्स ज़ीरो आती है, तो हमें भी यहाँ राउंड ऑफ करने के लिए सिक्स ज़ीरो चाहिए, one two three comma four फाइव, फिर कॉमा, ये सिक्स, तो ये हो गई सिक्स ज़ीरो। आखिरी में जो ज़ीरो बनाई वो हमने किसको बनाया, फाइव को बनाया। ये जो फाइव है उल्टा चलते गए, सिक्स्थ नंबर पे कौन ज़ीरो बना, फाइव। तो ये जो फाइव है ये तो फाइव के इक्वल होता है, फाइव के इक्वल हो या फाइव से बड़ा हो तो पिछली वैल्यू में वन ऐड करना होता है। तो पिछली वैल्यू क्या है, नाइन, या पूरा पढ़ लो इसे नाइन्टी नाइन, तो वन ऐड करना है। तो नाइन्टी नाइन में ये कौन है, नाइन्टी नाइन, नाइन्टी नाइन में वन ऐड करेंगे तो नाइन्टी नाइन प्लस वन हंड्रेड। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर। इसमें कॉमा भी लगा देंगे यहाँ। तो इस तरह से आप ये क्वेश्चन नंबर एट करेंगे। So now this exercise is over. I hope आज का पढ़ाया हुआ टॉपिक आप सबको समझ आ गया होगा। If you like my way of teaching then please like, comment और शेयर जरूर करें। In the next video I will give you next exercise.